Welcome to my channel let's nurture the garden. आज मैं आपको बताऊंगी कि Mexican sunflower को कैसे लगाते हैं। ये छोटा सा stem है जो मैंने इसको stem काट के लगाया है छोटे से जगह में। ये देख सकते छोटा सा डाली है, बहुत ही सुंदर। जगह छोटा था तो मैंने इसमें साइड में लगा दिया, गमले में नहीं लगाया क्योंकि ये बहुत ही बड़ा पेड़ होता है। छोटा पेड़ होने से मतलब आ, गमला छोटा होने से मतलब ज़्यादा नहीं हो पाएगा, तो मैंने मिट्टी में लगाया इसको। ये बहुत ही सुंदर लगता है, बड़ा होने के बाद ही बहुत सारे फूल खिलते हैं, बहुत अच्छा लगता है दिखने में। मैं दिखाती हूँ ये फूल खिलने का कैसे दिखते हैं। ये मेरे घर के फूल हैं, बहुत ही मीडियम साइज का है, सनफ्लावर ही मतलब है, लेकिन ये Mexican sunflower छोटा मीडियम टाइप का होता है, तो ये ऐसा खिलता है। ये बहुत ही सुंदर लगता है, आप भी लगा सकते हैं। ओके गाइस, तो नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही मिलते हैं। Thank you.